नमस्कार, आप देख रहे हैं deswa न्यूज़। मैं हूं अविनाश। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं अब तक की बड़ी खबरों के साथ। पीएम नरेंद्र मोदी ने पुणे के देहू में तुकाराम महाराज मंदिर का उद्घाटन किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि हमारे शास्त्रों में कहा गया है कि मनुष्य जन्म से सबसे दुर्लभ संतों का सत्संग है। संतों की कृपा अनुभूति हो गई तो ईश्वर की अनुभूति अपने आप हो जाती है। आज देहू की इस पवित्र तीर्थ भूमि पर आकर मुझे ऐसी ही अनुभूति हो रही है। पीएम मोदी ने कहा कि देहू का शिला मंदिर न केवल भक्ति की शक्ति का एक केंद्र है, बल्कि भारत के सांस्कृतिक भविष्य को भी प्रशस्त करता है। इस पवित्र स्थान का पुनर्निर्माण करने के लिए मैं मंदिर न्यास और सभी भक्तों का आभार व्यक्त करता हूं।
भगवान विट्ठल और सभी वारकरी संतों के चरणों में मेरा कोटि कोटि वंदन। हमारे शास्त्रों में कहा गया है कि मनुष्य मनुष्य जन्म में सबसे दुर्लभ संतों का सत्संग है। संतों की कृपा अनुभूति हो गई तो ईश्वर की अनुभूति अपने आप हो जाती है। आज देहू की इस पवित्र तीर्थ भूमि पर मुझे आने का सौभाग्य मिला और मैं भी यहां वही अनुभूति कर रहा हूं। देहू संत शिरोमणि जगतगुरु तुकाराम जी की जन्मस्थली भी है, कर्मस्थली भी है। धन्य देहू गांव, पुण्य भूमि ठाव, तेथे नांदे देव पांडुरंग, धन्य क्षेत्रवासी लोक ते देवाचे, उच्चारिती वाचे नाम घोष। देहू में भगवान पांडुरंग का नित्य निवास भी है और यहां का जन जन स्वयं भी भक्ति से ओतप्रोत संत स्वरूप ही है। इसी भाव से मैं देहू के सभी नागरिकों को, मेरी माताओं बहनों को आदरपूर्वक नमन करता हूं।
अभी कुछ महीने पहले ही मुझे पालकी मार्ग में दो राष्ट्रीय राजमार्ग को फोर लेन करने के लिए शिलान्यास का अवसर मिला था। श्री संत ज्ञानेश्वर महाराज पालकी मार्ग का निर्माण पांच चरणों में होगा और संत तुकाराम महाराज पालकी मार्ग का निर्माण तीन चरणों में पूरा किया जाएगा।
ईडी ने नेशनल हेराल्ड केस में राहुल गांधी से आज भी पूछताछ की। राहुल गांधी से पूछताछ के विरोध में कांग्रेस नेता देश भर में प्रदर्शन कर रहे हैं। दिल्ली में भी कांग्रेस कार्यालय के बाहर प्रदर्शन हुआ, जिस चलते वहां धारा 144 लागू कर दी गई है। राहुल के साथ पैदल मार्च करके जा रहे कांग्रेस नेता रणदीप सिंह सुरजेवाला को घसीट कर पुलिस ने वैन में बिठा लिया। मार्च में शामिल अन्य नेताओं को भी पुलिस ने हिरासत में लिया है। सुरजेवाला ने आरोप लगाया है कि प्रदर्शन के दौरान उन्हें चोट आई है। पी चिदम्बरम को भी पसली में चोट आई है। खनन लीज मामले में भारत निर्वाचन आयोग ने झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन को और 14 दिन की मोहलत दे दी है। सुनवाई की अगली तारीख 28 जून तय की गई है। यह तीसरी बार है जब मामले की सुनवाई टली है। इससे पहले 31 मई और 14 जून को भारत निर्वाचन आयोग में उनके मामले की सुनवाई होनी थी। सीएम सोरेन ने अपने अधिवक्ता की बीमारी का हवाला देते हुए आयोग से समय देने की गुहार लगाई थी, जिसे भारत निर्वाचन आयोग ने स्वीकार कर लिया है। इससे पहले भी 31 मई की डेट को सोरेन को भारत निर्वाचन आयोग के सामने हाजिर होना था। सोरेन ने अपनी मां की बीमारी का हवाला देते हुए आयोग से और समय की मांग की थी, जिसके बाद आयोग ने 14 जून को सुनवाई की तारीख तय की थी। मधेपुरा से पंजाब जा रहे मजदूरों से भरी बस उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में दुर्घटनाग्रस्त हो गई, जिनमें 4 से 5 लोगों की मौत की सूचना है, जबकि 25 से 30 लोगों के घायल होने की बात सामने आ रही है। बताया जाता है कि इस बस में करीब 80 से 85 मजदूर सवार थे। जिन लोगों की मौत हुई है, इनमें से 4 लोगों की पहचान सामने आई है। इनमें से 3 मधेपुरा जिला के सदर थाना क्षेत्र अंतर्गत बराही पंचायत के वार्ड नंबर 4 मुसहरी टोला के रहने वाले हैं। बताया जा रहा है कि मधेपुरा और सिंहेश्वर प्रखंड के आसपास के इलाकों से 150 से अधिक मजदूर सोमवार को सिंहेश्वर पेट्रोल पंप से पंजाब जाने वाली 2 बसों पर सवार हुए थे। यही बस यूपी के कुशीनगर में दुर्घटनाग्रस्त हो गई है। घटना की सूचना के बाद पंजाब गए मजदूरों के परिवार में मातमी सन्नाटा पसरा है। लोग अपने परिजनों को लेकर चिंतित हैं। बताया जाता है कि इस दुर्घटना में 25 से अधिक मजदूर गंभीर रूप से घायल भी हुए हैं, जिनका इलाज उत्तर प्रदेश के ही गोरखपुर में चल रहा है।
उत्तर भारत के कई राज्यों की तरह राजस्थान भी पेट्रोल और डीजल की कमी से जूझ रहा है। पिछले कुछ दिनों से तेल कंपनियां भारत पेट्रोलियम और हिंदुस्तान पेट्रोलियम मांग के अनुपात में पेट्रोल और डीजल की आपूर्ति नहीं कर रही, जिसकी वजह से राजस्थान के साढ़े छह हजार पेट्रोल पंप्स में से करीब दो हजार पेट्रोल पंप्स ड्राई हो चुके हैं। राजस्थान का कोई छोटा बड़ा जिला ऐसा नहीं है जहां पेट्रोल और डीजल की किल्लत नहीं हो। राजधानी जयपुर में करीब साढ़े छह सौ पेट्रोल पंप्स हैं और इनमें से सौ से ज़्यादा पर पेट्रोल और डीजल उपलब्ध नहीं होने के बोर्ड लग चुके हैं। अभी जो हालात राजस्थान में बने हुए हैं उनमें अगले तीन चार दिनों तक सुधार होने के आसार नहीं हैं। इस किल्लत की वजह से आम आदमी तो परेशान है ही, साथ ही खेती किसानी और उद्योग धंधों पर भी इसका असर देखने को मिल रहा है। पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय में तीन नए पोस्ट ग्रेजुएट पाठ्यक्रमों की पढ़ाई जल्द शुरू होगी। एकेडमिक काउंसिल ने इसे अपनी अनुमति प्रदान कर दी है। संगीत और गृह विज्ञान समेत तीन विषयों के छात्र पीजी में दाखिला ले सकेंगे। अब तक यहां पर पंद्रह विषयों में पीजी की पढ़ाई हो रही थी, लेकिन अब यहां अठारह विषयों में पीजी की पढ़ाई होगी। विश्वविद्यालय के कई अनुभूति महाविद्यालयों में बीकॉम की पढ़ाई सेल्फ फाइनेंस मोड में शुरू करने की मंजूरी भी मिल गई है। गुरु नायडू सनापति ने मैक्सिको के लियोन में अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ में इतिहास रच दिया। वह विश्व युवा चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय वेट लिफ्टर बने। इस 16 वर्षीय वेटलिफ्टर ने 55 किलोग्राम भार वर्ग में गोल्ड मेडल जीता। किसान के बेटे सनापति को एक वक्त बड़ी मुश्किल से पेट भर खाना नसीब होता था। उनकी खुराक भी पूरी नहीं होती थी। पिता दूसरे के खेतों में काम करते थे। तमाम परेशानियों के बावजूद गुरु नायडू हार नहीं माने और अपने सपने का पीछा करते रहे। उनकी जिद ही थी कि आज वो मुश्किलों से लड़कर विश्व चैंपियन बन गए हैं। ओलंपिक में दो बार की पदक विजेता पीवी सिंधु चीन की ही विंग सियाओ से सीधे गेम में हारकर Indonesia open super thousand badminton प्रतियोगिता के पहले दौर से बाहर हो गई। सातवीं वरीयता प्राप्त सिंधु को महिला सिंगल में विंग जियाओ से चौदह इक्कीस, अठारह इक्कीस से हार का सामना करना पड़ा। इस जीत से विंग सियाओ का सिंधु के खिलाफ रिकॉर्ड दस आठ हो गया है। पूर्व विश्व चैंपियन सिंधु इस सेशन में केवल दो खिताब ही जीत पाई है। इस हार से उनकी अगले महीने होने वाली अंतर्राष्ट्रीय खेलों की तैयारियों पर असर पड़ेगा। निरहुआ और अक्षरा सिंह का एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। इस वीडियो में अक्षरा सिंह को साड़ी पहने देख दिनेश लाल यादव का मन पिघल जाता है। एक्ट्रेस का बलखाता अंदाज फैंस को दीवाना बनाया जा रहा है। इस गाने का टाइटल गाड़ी लोड हो गई रखा गया है। इस गाने में निरहुआ और अक्षरा सिंह की दमदार केमिस्ट्री देखने को मिल रही है। एक्ट्रेस की बलखाती अदाओं पर लट्टू होकर निरहुआ आशिक दीवानों की तरह झूमते हुए नजर आ रहे हैं। सात साल पहले रिकॉर्ड हुआ यह गाना आज भी सोशल मीडिया पर धूम मचा रहा है।
हफ्ते के दूसरे कारोबारी दिन भी बाजार में बिकवाली हावी रही है। आज भी कारोबार की स्थिति काफी खराब दिखी। शुरुआत गिरावट के साथ शुरू हुई। दिन भर के ट्रेडिंग सेशन के बाद सेंसेक्स और निफ्टी दोनों लाल निशान पर बंद हुए हैं। सेंसेक्स आज एक सौ तिरपन दशमलव एक तीन अंक यानी जीरो दशमलव दो नौ फीसदी फिसलकर बावन हजार छह सौ तिरानवे दशमलव पाँच सात के लेवल पर क्लोज हुआ है। इसके अलावा निफ्टी इंडेक्स बयालीस दशमलव तीन जीरो अंक यानी जीरो दशमलव दो सात फीसदी फिसलकर पंद्रह हजार सात सौ बत्तीस दशमलव एक जीरो के लेवल पर क्लोज हुआ है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आपको ये खबर अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook, इंस्टा, Twitter पर जाकर हमें फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।